हेलो नमस्कार जैहिंद बंदे मातरम सभी प्यारे दोस्तों को भविश्य के फौजियों को प्रणाम है प्यारे साथी आप जानते हैं स्सी जीडी में चार-पांच प्रिश्ण ही अभी चर्चित में हैं क्योंकि आपको पता है ना अभी फिजीकल की कोई डेट है ना कोई एक से पांच कोशन होंगे कट ओफ तो सबको मिल चुकी है तो देख लिजिए भी आपके पास बहुत वक्त है किसकी भी आपको फसंद ओ ऐसी बात नहीं है कि कोई पर्टीकुलर की ही आप देख लीजे जहां भी आपको ठीक लगे और आपको लगे कि हाँ ये मुझे सही लगत फिजीकल एक्सपेक्टेशन वही जो पहले बोली थी वही सेम चीज है ध्यान रखना प्यारे भाई मई के महीने में अभी यही है जब तक कुछ नहीं हो जाता तब तक जून में नहीं कूदेंगे अभी मई का ही रखेंगे क्योंकि बहुत से एक्जाम इस समय भी हो रहे है ऐसा नहीं है सब कुछी पॉसपोंड हो गया यह भी इसकी कोई भी ऐसी खवर नहीं है कि यह पॉसपोंड हुआ है लगता भी लेकिन चुनाब का जैसे हवाला दिया जा रहा है कि चार तारिक तक तो लगवग जैसे कि विश्युद में मतलब हमर्जेंसी लग गई एकिचा तो मई के महिने में आ जाएगा लेकिन अब फिर को कहते हैं इस वरिक्षा बली असीदा गॉट्स विल वी डन यानि एक एक एक्सपेक्टेशन रहती है जैसे हम चंद्रवा वगरा पहुंचते हैं वहां की एक कैलकुलेशन रहती है लेकिन क्या होगा उसके साथ वो तो फिर रहती है अपका उड़ा साबात कर लिए यहीं पूछ पूंच्य परी अचारा बढ़ने से पहले एक बुक की बात कर लेते हैं प्यारे दोस्त मिर बार भी बहुत लोगों ने इस बुक बारे में एक बात ध्यान रखना, पेछली बार भी जिन बच्चों ने मेरी बात मानी थी, उन्होंने, मतलब जो रिव्यू दिया ना, वो घजब का दिया, प्यारे बच्चे, उन्होंने कहा, कि चक्षू की, देखो, मंदिर में दर्सन करने जा रहे हो, केवल दर्सन करके मता जाओ, थ चाहें, तो कॉम्बो सेट में प्रेक्टिस सेट भी ले सकते हैं, और कहीं से भी ले लिजिए, यहां से आपको मौका मिले, ओनलाइन आप खरीद लिजिए, बनाव दा बैस्ट भूक है, फोर एससे जी जीडी स्पेशली, तो जिन्होंने पिछली बार बात मानी थी, वे कह ही न कहीं बरदी में हैं, तो आप भी मानेंगे, तो भगवान की कृप्पा आप भी रही, तो आप भी बरदी में आओगे, ठीक है, तो यहां से आप ले सकते हैं, प्यारे बच्चे, और सारे सब्जेक्ट्स की आप यहां पर चारों सब्जेक्ट्स आपके, GS, math, reasoning, हर पता है लेकिन उस दिन बच्चे भूल जाते हैं जो बोटर होते हैं इसलिए यह चीज़ें रिपीटेड मोड में बतानी जाती है कि एडमिट कार्ट जरूर लेकर जाना बच्चे इसको तक भूल जाते हैं डोकुमेंट वेरिफिकेशन में एक आपको 10th की मार्क शीट लेके जानीए प्रमाण पत्र उसका जो पासिंग सर्टिफिकर जिसको बोलते हैं और उसके बाद मोर मतलब कुछ बच्चों का प्रशन होत लेकिन यह होना चाहिए यहां से मिलाएंगे वो जो खुछ भी आपके नाम नंबर पापा जी का नाम इधर से देखते हैं तो मीशाइल मतलब मूल निवास आपके पास होना चाहिए और सब से ज्यादा मतलब पांच हज़ार से ज्यादा लोग इस मूल निवास में निकलें इस बार यह ध्यान रखना यह घपले में क्यों कि बिहार बालों ने बैस्वेंगोल बालों ने इदर उदर के बना के किसी दूसरे स्टेट में अपलाई कर दियें बहुत वच्चों की नोकरिया वो खा गए बहुत तगड़ा इस पर एक्शन हुआ है हज्जारों लोग अपन की तरह मेरी जॉब भी चली जाए ऐसा नहीं होना चाहिए का सर्टिफिकेट जाती प्रमाण पत्र आप सबको लेकर जाना है एवस वाला भी एकॉनोमिकली वीकर सेक्शन वाला आपने लगाया होगा तो इडबल ओभी सी का और स्ट का चारों में से किसी कैटेगरी से आप ह भी ले जा सकते हैं पाद में तो जब कुछ भी नहीं होता तो कॉलेज के आई कार्ड भी चल जाते लेकिन अभी नहीं चलेंगे सरकारी नों करिये तो आपको एक परमानेंट आई कार्ड आपके होना चाहिए बैस्ट यह है आधार लेकर जाजिए आप और इजीनल अब दे उनको जरूत पड़ेगी वो रख लेंगे अटेस्ट करवाएंगे तो वहीं के वहीं अटेस्ट करना ठीक है और रही बात फोटोस की तो 10 से 12 फोटो हमेशा रखी अपने परस में हमेशा यहीं इंपर्टेंट डोक्यूमेंट से कोई भी जरूत पड़ेगी आगे मैं आपक के लिए वो वीडियो एक छोटा सा और बना दो ठीक है अपना ख्याल रखे खुश रही है कोई भी नई इंफर्मेशन आएगी अब जीतेंगे के शॉट्स को फॉलू करते रहे ना शॉट वीडियो में आपको वह इंफर्मेशन मिल जाएगी तेंक्यू वेरी मच्च टिल इंट च्येर वाय नेख वाय एंग झालोट